यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कहते हैं प्रसन्नता वो औषधि है जो तन और मन को निरोगी बनाती है। प्रसन्नता वो कला है जो सबका स्नेह और सहयोग दिलाती है। प्रसन्नता वो चुंबक है जो गैरों को भी अपना बना लेती है। इसीलिए परमपिता परमात्मा हमें सदा प्रसन्नचित्त बनाना चाहते हैं, परंतु जीवन के विभिन्न उतराव चढ़ाव व परिस्थितियां हमें सदा प्रसन्नचित्त रहने नहीं देते। सदा प्रसन्नचित्त रहने की यथार्थ विधि क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे। महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
सब आज हम बात करेंगे 22 March 1996 के महावाक्यों पर। इसका टॉपिक है ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी, सब प्रश्नों से पार, सदा प्रसन्नचित रहना। परमात्मा कहते हैं कि जिसको सर्व प्राप्तियां हैं उसकी निशानी सदा उसके चेहरे और चलन में प्रसन्नता की पर्सनैलिटी दिखाई देगी। पर्सनैलिटी ही किसी को भी आकर्षित करती है, तो सर्व प्राप्तियों की निशानी प्रसन्नता की पर्सनैलिटी है, जिसको संतुष्टता भी कहते हैं। फिर सब प्राप्तियां, पर्सनैलिटी, प्रसन्नता और संतुष्टता, इन चारों का जो लिंक है इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
जिस आत्मा के पास सब प्रकार की प्राप्तियां होती हैं उसके चेहरे से, उसके चलने से पर्सनैलिटी दिखाई देती है। तो परमात्मा यहाँ कह रहे हैं जो बच्चे सर्व प्राप्तियों से संपन्न हैं उनके चेहरे पर प्रसन्नता की पर्सनैलिटी आ जाती है, और जो प्रसन्न चित्त है वो संतुष्ट है, संतुष्टता के आधार से ही प्रसन्न है, प्राप्तियों के आधार से भरपूरता है और भरपूरता के आधार से उसकी पर्सनैलिटी बनी और प्रसन्नता और संतुष्टता उसके जीवन में दिखाई देने लगती है। तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि संगम युग पर आप बच्चों को सर्व प्रकार की प्राप्तियां परमात्मा द्वारा हुई हैं, तो आपके चेहरे की पर्सनैलिटी जो है वो बताए कि हाँ इसके पास सब कुछ है, तो चेहरे पर वो प्रसन्नता और संतुष्टता की झलक दिखाई देगी।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि लेकिन आजकल चेहरे पर जो सदा प्रसन्नता की झलक देखने में आवे वह नहीं दिखाई देती। कभी प्रसन्नचित और कभी प्रश्नचित।
दो प्रकार के हैं। एक है ज़रा सी परिस्थिति आई तो प्रश्नचित, क्यों, क्या, कैसे, कब, ये प्रश्नचित। और प्राप्ति स्वरूप सदा प्रसन्नचित होंगे। उसको कभी भी किसी भी बात में क्वेश्चन यानी प्रश्न नहीं होगा, जो कि सर्व प्राप्तियों से संपन्न है। तो प्रश्नचित और प्रसन्नचित दोनों को स्पष्ट करें।
कई प्रकार की प्रॉब्लम जब चलते चलते आती हैं, अगर ज्ञान का खजाना उसके पास नहीं है, उसने ज्ञान को यथार्थ यूज नहीं किया है, तो परिस्थितियों में कई प्रकार के प्रश्न उत्पन्न होते हैं। एक बात क्यों आई, कहाँ से आई, किस तरह आई, तो प्रश्नों में अगर कोई आत्मा उलझी हुई है तो वो सदा प्रसन्न नहीं रह सकती।
हम्म।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं, जब सर्व प्राप्तियों से संपन्न आप आत्माएं हो तो प्राप्तियों में क्या अविनाशी प्राप्तियां हैं। कोई स्थूल में तो कोई संपत्ति नहीं जिसको हमने पाया है, लेकिन अविनाशी ज्ञान धन से हम आत्माएं संपन्न हैं, गुणों से, शक्तियों से, और ये सब अविनाशी प्राप्तियां जिस आत्मा के पास हैं और उन प्राप्तियों को जो यूज कर रहा है, हैं तो, लेकिन उनको यूज कितना कर रहा है।
जी। हम्म।
मान लो आज हमारे पास ज्ञान धन है, लेकिन ज्ञान को हम समय पर कार्य में लगाते हैं या नहीं। नॉलेज है कि ड्रामा अनादि है, अविनाशी है और बिल्कुल कल्याणकारी एक्यूरेट बना हुआ है। कोई भी बात आएगी उसमें मुझ आत्मा का कुछ न कुछ कल्याण समाया हुआ है, उस ड्रामा में अकल्याण हो ही नहीं सकता। जब ये नॉलेज की पावर है, अंदर शक्ति है, तो परिस्थितियों में हमें हलचल नहीं होगी, क्वेश्चन नहीं उठेगा क्यों आई, कहाँ से आई, कैसे आई, बल्कि वो बिल्कुल निश्चिंत होकर के उस पेपर को पास करेगा, परिस्थिति को क्रॉस कर लेगा और प्रसन्नचित्त रहेगा।
हम्म। जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं जो प्रसन्नचित्त रहने वाली आत्माएं हैं उनके अंदर प्रश्न नहीं उठते। प्रश्न उठाने वाली आत्माएं कभी प्रसन्नचित्त नहीं रह सकती।
जी। परमात्मा कहते हैं कि प्रसन्नता अगर कम होती है तो उसका कारण प्राप्ति कम, और प्राप्ति कम का कारण कोई ना कोई इच्छा है। इच्छा का फाउंडेशन ईर्ष्या और अप्राप्ति है। बहुत सूक्ष्म इच्छाएं अप्राप्ति की तरफ खींच लेती है। फिर रॉयल रूप में यही कहते हैं कि मेरी इच्छा नहीं है, लेकिन हो जाए तो अच्छा है। लेकिन जहाँ अल्पकाल की इच्छा है वहाँ अच्छा हो नहीं सकता। सब प्रसन्नता की इस कमी के कारण को थोड़ा स्पष्ट करें।
कई बार सब कुछ हमारे पास होता है, लेकिन जब हम दूसरों से भेंट करते हैं तो परमात्मा कह रहे हैं जहाँ ईर्ष्या है, जहाँ पर हम कोई से भेंट कर रहे हैं कि इसके पास इतना है, मेरे पास कमी है, तो वहाँ पर प्राप्ति होते हुए भी हम अपने आप को भरपूर करना चाहते हैं कि ये जो इसके पास है वो मेरे पास होना चाहिए।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है ये इच्छाएं जो हैं कि और चाहिए और चाहिए, चाहना के रूप में आपको परेशान करती हैं।
जी।
इसलिए प्राप्ति संपन्न आत्मा किसी से भी ईर्ष्या नहीं करती और कोई भी प्रकार से जितना उसके पास है सबके पास समान तो नहीं हो सकता।
देने वाला दाता तो भले हम बच्चों को समान रूप में देता है, लेकिन जिसने उसको जितना अपने कार्य में लगाया है, जितना उस पर चिंतन किया है, सेवा में लगाया, उतना उसके पास वो भरपूर है। और भरपूर है तो दूसरों से वो भेंट नहीं करता।
हम्म।
जो कुछ मेरे पास है वो बहुत कुछ है, तो उसमें जो संपन्न है वही इच्छा मात्र अविद्या रह सकता है। और अगर दूसरे से भेंट करेगा तो इसके पास है तो मेरे पास भी होना चाहिए। उसके पास इच्छाएं अगर बनी रही और इच्छाओं के पीछे हम दौड़ते रहे तो प्रसन्नचित्त नहीं रह सकते।
हम्म।
प्रसन्नचित्त स्थिति में कोई इच्छा है ही नहीं, सब प्राप्तियों से आत्मा भरपूर है।
बिल्कुल, परमात्मा इसी से संबंधित कहते हैं तो चेक करो, चाहे ज्ञान के जीवन में ज्ञान के रॉयल रूप की इच्छाएं, चाहे मोटे रूप की इच्छाएं। अभी देखा जाता है कि मोटे रूप की इच्छाएं समाप्त हुई हैं, लेकिन रॉयल इच्छाएं ज्ञान के बाद सूक्ष्म रूप में रही हुई हैं, वह चेक करो, क्योंकि परमात्मा अभी सभी बच्चों को बाप समान संपन्न संपूर्ण बनाने चाहते हैं। तो सब एक है मोटी इच्छाएं और एक है सूक्ष्म इच्छाएं, इनको स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि स्थूल में तो कोई आपकी इच्छाएं नहीं है ऐसी कि हमें ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ चाहिए, लेकिन रॉयल इच्छाएं ज्ञान में आने के बाद कई जागृत होती हैं कि ज्ञान हमारे पास है तो हम इसको कहाँ पर यूज करें, हमें स्टेज मिलनी चाहिए, हमें सेवाएं मिलनी चाहिए, हमारा नाम होना चाहिए, हमें आगे आना चाहिए।
हम्म।
तो ये जो चाहिए चाहिए कि चाहना है, ज्ञान में आने के बाद इस प्रकार की जो चाहनाएं आती हैं, मेरा नाम हो, मेरा मान हो, मुझे सीट मिले, मैं आगे बढ़ूं, तो ये रॉयल इच्छाएं हैं। और वो रॉयल इच्छाएं भी परमात्मा कहते हैं तुम्हें अच्छा बनने नहीं देती, आगे बढ़ने नहीं देती।
परमात्मा कहते हैं कि कई बच्चे प्रशंसा के आधार पर प्रसन्नता अनुभव करते हैं, लेकिन वह प्रसन्नता अल्पकाल की है, आज है, कुछ समय के बाद समाप्त हो जाएगी। तो यह भी चेक करो कि मेरी प्रसन्नता प्रशंसा के आधार पर तो नहीं है। तो ज़रा सा परिस्थिति का तूफान आता है तो किसी भी प्रकार की हलचल होती है तो प्रसन्नता को समाप्त कर देती है। तो ऐसा फाउंडेशन तो नहीं है। तो सब इस फाउंडेशन में आई हुई रेत यानी मिक्स को थोड़ा स्पष्ट करें।
ये बहुत सूक्ष्म चेकिंग है। कई बार अगर कोई ने मेरी महिमा कर दी, प्रशंसा कर दी कि आपने तो बहुत अच्छा क्लास कराया, बहुत अच्छा आपने समझाया, बहुत अच्छी तरह से आपने मुझे गाइड किया, तो उसने जो मुझे देख करके मेरी महिमा की, मेरी प्रशंसा की, उस प्रशंसा से हम प्रसन्न हो गए, खुश हो गए। तो परमात्मा कहता है वो आधार आपका गलत है। वो जैसे सीमेंट में बहुत अधिक रेत मिला करके कोई बिल्डिंग खड़ी कर दी गई, तो बिल्डिंग तो अच्छी दिखाई दे रही है, लेकिन जरा भी कोई तूफान आएगा तो गिर जाएगी, क्योंकि उसमें रेत अधिक है।
हम्म।
तो ये जो रेत है, जो हम लोगों ने कोई की महिमा के आधार से अपने आप को प्रसन्न समझा, कोई ने मेरी महिमा कर दी, कोई ने मेरे को कह दिया आप ऐसे हैं, आप ऐसे हैं, आपके बिना तो मैं चल ही नहीं सकता हूँ, आप तो मेरे लिए मार्गदर्शक हैं, और हम खुश हो गए।
हम्म।
बहुत अंदर से जैसे बाबा कहते हैं कई बार ऐसा खुशी में झूम जाते जैसे मेरे जैसा कोई नहीं।
हम्म।
तो ये जो एक प्रशंसा के आधार पर प्रसन्नता है, और दूसरे सेकंड मान लो कोई ने ऐसे ही कटाक्ष कर दिया, कोई ने कमेंट्स कर दिया, कोई ने करेक्शन कर दिया, तो प्रशंसा के आधार पर थोड़े समय से हम प्रसन्न थे, लेकिन जब कोई ने कुछ कह दिया तो प्रसन्नता वही ख़त्म हो गई।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा हमारा ध्यान खिंचवा रहे हैं कि देखो कि मेरी जो प्रसन्नता है वो कोई हद के आधार पर तो नहीं है, कोई महिमा करे, कोई ग्लानि करे, कुछ भी करे, लेकिन हमारे प्राप्तियों के आधार पर हम प्रसन्न हैं।
हम्म।
हम कोई हद की नाम मान शान की प्रशंसा की खुशी नहीं है हमें, लेकिन हम जो हमें अविनाशी प्राप्तियां हैं उनके आधार से हम प्रसन्न रहते हैं, तो आधार मजबूत है।
परमात्मा कहते हैं कि रॉयल रूप की इच्छा का स्वरूप नाम, मान और शान है। आधार सर्विस का लेते हैं, सर्विस में नाम हो, लेकिन जो नाम के पीछे सेवा करते हैं उनका नाम अल्पकाल के लिए तो हो जाता है कि बहुत अच्छा सर्विसेबल है, बहुत अच्छा आकर्षण करने वाले हैं, लेकिन नाम के आधार पर सेवा करने वाले का ऊंच पद में नाम पीछे हो जाता है, क्योंकि कच्चा फल खा लिया, पका ही नहीं तो पक्का फल कहाँ खाएंगे, कच्चा खा लिया।
यही कच्चा फल है कि अगर मान लो मैंने कोई सेवा की, हम सोचते हैं सेवा में वृद्धि हो, सेवा का विस्तार हो, लेकिन अंदर की जो कामना है कि मैंने की है तो मेरा नाम हो जाए, मेरे को सब पूछे, मेरी महिमा करें, मान हो, शान हो, तो परमात्मा कहता है ये जैसे कच्चा फल खा लिया, कोई प्रशंसा कर दिया, कोई ने आपका नाम ले लिया स्टेज पर कि भाई फलाने फलाने भाई ने, फलानी बहन ने इतना सहयोग दिया, उसके आधार से एक कार्य हुआ और वो सहयोग देने वाली आत्मा खुश हो गई, जिसने मेरा नाम हुआ, मुझे लोग उसी नज़र से देखेंगे, मैंने ये सब किया है, तो बड़े खुश होते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर उनका नाम नहीं लिया जाता तो मायूस हो जाते हैं।
जी।
अब नाम लिया, आप खुश हो गए और प्रसन्न हो गए, लेकिन परमात्मा कह रहे हैं ये तो तुमने कच्चा फल खा लिया, उसी समय जैसे किया और स्वीकार कर लिया फल को।
हम्म।
अगर गुप्त रहते, अगर आपने किया है और अपने आप को बहुत गुप्त रखा है तो आपका भविष्य भाग्य बन जाता, लेकिन उसी समय किया और उसी समय नाम मान शान स्वीकार कर लिया, खुश हो गए, तो जैसे कच्चा फल खा करके की हुई कमाई को वहीं समाप्त कर दिया।
बिल्कुल। बिल्कुल, परमात्मा की कहते हैं कि सेवा की तो सेवा के रिजल्ट में मेरे को मान मिलना चाहिए। यह मान नहीं है लेकिन अभिमान है। जहाँ अभिमान है वहाँ प्रसन्नता रह नहीं सकती। सबसे बड़ा शान परमात्मा के दिल में शान प्राप्त करो।
आत्माओं के दिल में अगर शान मिल भी गया तो आत्मा स्वयं ही लेने वाली है, मास्टर दाता है, दाता नहीं। तो शान चाहिए तो सदा परमात्मा के दिल में अपना शान प्राप्त करो। ये सब रॉयल इच्छाएं प्राप्ति स्वरूप बनने नहीं देती हैं, इसलिए प्रसन्नता की पर्सनैलिटी सदा चेहरे और चलन में दिखाई नहीं देती है।
कारण ये बहुत छोटे छोटे हैं, लेकिन अगर मान लो निमित्त आत्माएं जो मुख्य हैं, बड़ी बहनें हैं मान लो, बड़े भाई हैं, और कोई उनके कार्य में, कान बनाने में, सेवाओं में अच्छा तन से, मन से, धन से सहयोग देते हैं, तो उनके अंदर ये रहता है कि मुझे कुछ मान मिलना चाहिए।
जी। हम्म।
तो अंदर की जो मान की इच्छा है, परमात्मा यहाँ कह रहे हैं वो मान की इच्छा नहीं है, वो अभिमान अपना है कि लोगों को पता चलना चाहिए कि मैंने इतना सब किया है।
हम्म। जी।
और परमात्मा कहते हैं अगर वो मान शान आपको थोड़े समय के लिए कोई आत्मा ने दे दिया, आत्मा को देने वाला कौन है?
हम्म।
वो परमात्मा है।
बिल्कुल।
तो आत्मा से लेकर के आप जैसे हद में खुश हो गए, परमात्मा के मान शान से आप वंचित हैं। इसलिए कोई भी आत्मा अगर आप पूछती है तो अच्छा, नहीं पूछती तो आप कोई इच्छा रख करके उसकी आशा नहीं रखो, बाबा आपको एक का कई गुना रिटर्न करके देने वाला है। दाता वो है, मान शान सब परमात्मा से लेना है, कोई आत्माओं से नहीं लेना। और आत्माओं से अगर आज एक महिमा करेगा, मान लो आज एक ने बड़ाई कर दी तो दूसरा आपसे जलेगा, ईर्ष्या करेगा।
हम्म। हम्म।
हमारी दादी जी बहुत ध्यान रखती थी, कभी-कभी हम लोगों की महिमा अचानक कर देती थी कोई बात में, भाई इतना बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा है, इसने प्रश्न उत्तर निकाले, बहुत अच्छा ये किया, तो बाद में कहती थी देखना इससे कई लोग ईर्ष्या करने लगेंगे, और ईर्ष्या करेंगे तो उसके लिए कुछ न कुछ उल्टा बोलेंगे, इधर उधर चर्चा में आएगी। इसलिए महिमा करने में भी डर लगता है कि करें या न करें। तो परमात्मा कह रहे हैं क्यों आत्माओं से कोई इच्छा रखते हो तुम, अगर होती है तो ठीक है, नहीं कोई कर रहा है तो बाबा से सब प्राप्तियां हो रही हैं, मान भी दे रहा है, शान भी दे रहा है, उसके दिल में अपना स्थान बना लो, आपको सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। आत्माओं से कुछ भी लेने की इच्छा नहीं रखो।
बिल्कुल। परमात्मा आगे कहते हैं कि ब्राह्मण जीवन की मूड सदा चियरफुल और केयरफुल, मूड बदलना नहीं चाहिए। फिर रॉयल रूप में कहते हैं आज मुझे बड़ी एकांत चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि सेवा व परिवार से किनारा करना चाहते हैं और कहते हैं शांति चाहिए, एकांत चाहिए। आज मूड मेरा ऐसे है तो मूड नहीं बदली करो, कारण कुछ भी हो, लेकिन आप कारण को निवारण करने वाले हो कि कारण में आने वाले हो, निवारण करने वाले। ऐसा परमात्मा तो कहते हैं कि सदा चियरफुल केयरफुल रहो, परंतु प्रैक्टिकल बात है कि मूड परिवर्तित हो जाता है।
मूड परिवर्तित होने के कारण को हमें बहुत ध्यान से सुनना और सोचना चाहिए।
जी।
मूड बदलने का कारण क्या है कि मान लो आज संगठन के बीच में दस लोग काम करते हैं, सेवाएं करते हैं।
और एक का नाम अगर भूल गए, एक को स्टेज पर नहीं बुलाया, एक को समान रूप से कोई ने गिफ्ट नहीं दी, उसका सम्मान नहीं किया, तो वो आत्मा एकदम अंदर से निराश हो जाती है और उसकी मूड परिवर्तन हो जाती है। फिर सोचता है छोड़ो, संगठन से बाहर चले जाओ, किनारे चले जाओ, मुझे तो एकांत चाहिए।
हम्म।
स्पष्ट नहीं करती है कि कारण क्या है। कारण है सूक्ष्म, क्योंकि एक की महिमा हो गई और एक भूल से भी अगर छूट गई, किसी का नाम लेना भूल गया कोई, तो वो इतना अंदर अंदर अपनी मूड को ख़राब कर लेता है, जो चियरफुल केयरफुल वाली मूड है वो एकदम उदास निराश हो जाती है।
हाँ जी।
फिर उसको परिवार अच्छा नहीं लगता, फिर उसको बाबा की मुरली अच्छी नहीं लगती, संगठन अच्छा नहीं लगता, मैं तो कहीं एकांत में चला जाऊँ, मुझे तो बहुत शांति चाहिए, है अंदर की स्थिति।
हाँ जी।
तो परमात्मा कहता है आप बच्चे कोई भी कारण से अपनी मूड बदलो नहीं, एक रस खुशनुमा मूड में रहो, प्रसन्नचित्त रहो, क्योंकि बाबा आपके आपकी जो सेवाएं हैं उसका पूरा खाता बाबा के पास गुप्त है, वो रिटर्न देगा आपको।
जी। बिल्कुल।
बाकी आत्माएं मान लो भूल भी गई या कोई कारण से आपका नाम नहीं लिया गया, तो आप तुरंत अपनी मूड को खराब करके उदास और निराश नहीं हो।
परमात्मा कहते हैं कि अभी छोटे बच्चे नहीं हो, अभी वानप्रस्थ अर्थात सब कुछ जानने वाले अनुभवी आत्माएं हो, नॉलेजफुल हो, पावरफुल हो, सक्सेसफुल हो। जैसे सदा नॉलेजफुल हो, ऐसे पावरफुल और सक्सेसफुल भी होना। ऐसा इन स्वमानों को थोड़ा स्पष्ट करें।
कई बार नॉलेज तो रहती है, नॉलेज में हम फुल हैं, लेकिन परमात्मा कहता है इसके पास नॉलेज है, नॉलेज एक लाइट है। जो आत्माएं नॉलेज फुल के साथ साथ पावरफुल हैं वो सक्सेसफुल अपने आप हो जाती हैं।
जी।
केवल नॉलेज है, शक्ति नहीं है तो सफलता नहीं मिलती।
जी।
इसलिए परमात्मा इन तीनों को साथ साथ कहते हैं। ज्ञान स्वरूप आत्मा है, नॉलेज उसके पास फुल है, कहते हैं knowledge is light, knowledge is might.
जी।
अगर नॉलेज है, ज्ञान है, समझ है, रोशनी है, तो रोशनी के साथ वो शक्ति भी होनी चाहिए। और शक्तिशाली आत्मा जब ज्ञान स्वरूप और शक्ति स्वरूप दोनों हैं तो सक्सेसफुल माना सफल उनको होना ही है, सफलता उनको मिलनी ही है। तो ये तीनों एक दूसरे से कनेक्ट है।
जी। परमात्मा कहते हैं कि कभी-कभी सक्सेसफुल क्यों नहीं होते, उसका कारण क्या है? वैसे सफलता आप सबका जन्म सिद्ध अधिकार है, कहते हो ना, सिर्फ कहते हो या मानते भी हो, तो क्यों नहीं सफलता होती है? कारण क्या है? जब अपना जन्म सिद्ध अधिकार है तो अधिकार प्राप्त होने में, अनुभव होने में कमी क्यों? कारण क्या? परमात्मा ने देखा मेजॉरिटी अपने कमज़ोर संकल्प पहले ही इमर्ज करते हैं।
पता नहीं होगा या नहीं। तो यह अपना ही कमज़ोर संकल्प प्रसन्नचित नहीं लेकिन प्रश्नचित बनाता है। सक्सेसफुल न होने के इस कारण को थोड़ा स्पष्ट करें।
ये बहुत सूक्ष्म कारण है। कोई भी कार्य हम करने जब चलते हैं, कोई भी संकल्प आता है तो पहले से सोच लेते पता नहीं सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो परमात्मा कह रहे हैं कि वास्तव में कह रहे हो कि सफलता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। जहाँ ज्ञान है, नॉलेज है, शक्ति है, वहाँ सफलता मिलनी ही है।
बिल्कुल।
लेकिन चलते चलते अगर आपके मन में ही एक कमज़ोर संकल्प आ गया तो संकल्प एक इतनी बड़ी शक्ति है जो अगर कमज़ोर संकल्प किया तो कमज़ोरी की रिजल्ट आपको सफलता नहीं मिलेगी।
जी।
अगर अच्छे शक्तिशाली संकल्प है तो संकल्प तो सिद्ध होने ही हैं ब्राह्मण आत्माओं के। इसलिए परमात्मा कहते हैं कई बार ऐसे ऐसे संकल्प बच्चे रच लेते हैं कि पता नहीं सफलता होगी नहीं होगी, करने तो जा रहा हूँ, करूँगा, कोई सहयोग देगा या नहीं देगा। अब ये कमज़ोर संकल्प अपने हैं तो देने वाला भी हमारे कमज़ोर संकल्पों के वाइब्रेशन को कैच करता है और वो वहाँ पर मुड़ जाता है, वो सहयोग नहीं देता, इसलिए सफलता नहीं मिलती।
हम्म।
तो कमज़ोर संकल्प के कारण जब सफलता नहीं मिलती तो हमारी प्रसन्नता खत्म हो जाती है। इसलिए प्रसन्नचित्त रहने के लिए हमें संकल्पों को बहुत शक्तिशाली बनाना है। यही संकल्प अंदर अंदर हो, सफलता तो होनी ही है। हमारी सफलता नहीं होगी तो किसकी होगी? जिसके साथ स्वयं भगवान है, उनकी याद में रह करके कोई वो कर्म कर रहा है तो भगवान के कार्य में कोई विघ्न आ ही नहीं सकता, सफलता तो होनी ही है। अब इस निश्चय के आधार से वो प्रसन्न रह सकता है।
जी। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि विजयी हैं ही, इससे इस कमज़ोर जाल को समाप्त करो, फंसो नहीं लेकिन समाप्त करो। समाप्त करने की शक्ति है, धीरे धीरे नहीं करो, फट से सेकंड में इस जाल को बढ़ने नहीं दो। अगर एक बार भी इस जाल में फंस गए ना तो निकलना बहुत मुश्किल है। विजय मेरा बर्थ राइट है, सफलता मेरा बर्थ राइट है। यह बर्थ राइट परमात्मा बर्थ राइट है, इसको कोई छीन नहीं सकता। ऐसा निश्चय बुद्धि सदा प्रसन्नचित, सहज और स्वतः रहेगा।
परमात्मा कहते हैं जैसे मकड़ी होती है वो अपनी लार से एक जाल बनाती है और जाल में घूमते घूमते उसी में फंस करके मर जाती है।
जी।
अगर कोई समझदार है तो वो जाल को फिर से खा जाती है, हजम कर लेती है, अंदर ले लेती है। तो परमात्मा भी कहते हैं अगर मान लो कभी कोई कमज़ोर संकल्प आ गया तो उस कमज़ोर संकल्प पर कमज़ोर संकल्प नहीं करो, नहीं तो वो जाल बन जाएगी और उस जाल के अंदर आप फंस जाओगे।
हम्म।
आप ये संकल्प करो कि मैंने कल्प कल्प विजय प्राप्त की है, मैं विजयी आत्मा हूँ, विजय मेरा बर्थराइट है, सफलता होनी ही है, कुछ भी हो जाए, ये संकल्प की शक्ति, वो समर्थी जो है वो आपको विजयी बना देगी।
हम्म।
संकल्प कमजोर नहीं करो तो आप समर्थ बन करके, शक्तिशाली बन करके विजयी बन जाएंगे और विजयी बनेंगे तो सदा प्रसन्नचित्त रह सकते हैं।
परमात्मा कहते हैं कि असफलता का दूसरा कारण क्या है?
आप लोग दूसरों को भी कहते हो कि समय, संकल्प, संपत्ति सब सफल करो। तो सफल करना अर्थात सफलता पाना, सफल करना ही सफलता का आधार है। अगर सफलता नहीं मिलती तो ज़रूर कोई ना कोई खजाने को सफल नहीं किया है, तब सफलता नहीं मिली।
ये भी एक सफलता का आधार परमात्मा बता रहे हैं कि जो हमारे पास शक्तियां हैं, मानो तन की शक्ति है, धन की शक्ति है, मन की शक्ति है, तो उसको हम सेवा में लगाएं, सफल करें, तो सफल करने से सफलता मिलेगी। है और व्यर्थ जा रही है, हमारे पास तन की शक्ति, हम सेवाएं नहीं कर रहे हैं। हमारे पास मन अच्छा है, मन से हम मनसा सेवा कर सकते हैं, मन को इधर उधर की बातों में लगा करके व्यर्थ कर रहे हैं।
हम्म।
तो अगर हम व्यर्थ करें तो सफलता कहाँ से मिलेगी?
हम्म।
तो इसलिए जो शक्तियाँ हैं, समय की, संकल्प की, श्वास की, स्थूल धन की या तन की, तो उनको कहीं ना कहीं ईश्वरीय सेवा में लगा दो। लगाएंगे तो सफलता मिलेगी, अपने आप में जमा का खाता बढ़ेगा और लगाने से एक का कई गुना होकर के हमें प्राप्त हो जाएगा। व्यर्थ चला गया तो सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए सफलता का एक अच्छा साधन परमात्मा बता रहे हैं, जो भी शक्ति है आपके पास, जिस प्रकार की है, उस शक्ति को सेवा में लगाओ, सफल करो, तो एक का कई गुना होकर के सफलता आपको प्राप्त हो जाएगी।
सब आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि सदा प्रसन्नचित्त न रहने के मुख्य कारण क्या है और उनका निवारण क्या है। स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि ब्राह्मण जीवन में सर्व प्राप्तियों की निशानी है सदा चेहरे और चलन में प्रसन्नता की पर्सनैलिटी। परमात्मा ने कहा कि जहाँ अभिमान है और हद के नाम मान शान की इच्छा है, वहाँ कभी प्रसन्नता रह नहीं सकती। परमात्मा ने कहा कि सदा सफलता मूर्त बनने के लिए हमें व्यर्थ व कमजोर संकल्पों को सदा के लिए समाप्त करना है। स्मृति रहे कि सफलता मेरा बर्थ राइट है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, सर्व प्राप्तियों की निशानी, सब प्रश्नों से पार सदा प्रसन्न चित्त। प्रसन्नता अगर कम होती है तो उसका कारण प्राप्ति कम है और प्राप्ति कम का कारण कोई ना कोई इच्छा है। इच्छा का फाउंडेशन ईर्ष्या और अप्राप्ति है। ब्राह्मण जीवन का मूड सदा चियरफुल और केयरफुल। मूड बदलना नहीं चाहिए। मूड ऑफ तो बड़ी बात है, लेकिन मूड परिवर्तन होना भी ठीक नहीं है। सफलता का आधार खजानों को सफल करना और प्रसन्नचित्त रहना। नाम के आधार पर सेवा करने वाले का ऊंच पद में नाम पीछे हो जाता है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।